हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग कर रहे हैं क्लास फिफ्थ की इंग्लिश एनसीईआरटी का fourth chapter my elder brother, यानी मेरे बड़े भाई। This short play is about two brothers who are affectionate and respectful to each other. The story also show that learning from our day to day experience is as important as what we learn from books in the school. तो ये जो छोटा सा प्ले है ये दो भाइयों के बारे में है जो एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और बहुत रिस्पेक्ट करते थे। तो ये स्टोरी जो है ये ये दर्शाती है कि हमारे डे बाय डे के जो एक्सपीरियंस होते हैं वो उतने ही इम्पॉर्टेंट होते हैं जितना हम किताबों में स्कूल में पढ़ते हैं। This play is based on the famous story in Hindi Bade Bhai Sahab written by Munshi Premchand. ये स्टोरी जो है मुंशी प्रेमचंद की लिखित उन रचनाओं में से एक है जिसका नाम है बड़े भाई साहब। सीन वन। तो ये स्टोरी जो है वो तीन सीन में है। इसका पहला सीन है the hostel room, two brothers age nine and fourteen years sitting at a study table. तो पहले सीन में दिखाते हैं ये हॉस्टल का एक कमरा है और दो भाई हैं जिनकी में से एक की एज है नाइन ईयर्स और दूसरे की फोर्टीन ईयर्स और दोनों स्टडी टेबल पर बैठे हुए हैं। द एल्डर ब्रदर यानी भैया is reading a book and the younger one Munna is drawing picture of birds and animal. तो जो बड़े भैया हैं वो एक किताब पढ़ रहे हैं और जो छोटा भाई मुन्ना है वो पिक्चर बना रहा है बर्ड्स की और एनिमल्स की। तो ये कन्वर्सेशन है, चलिए स्टार्ट करते हैं। भैया कहते हैं कि मुन्ना तुम क्या कर रहे हो? तो मुन्ना कहता है मैं ड्राइंग कर रहा हूँ। भैया कहते हैं अगर तुम यही करते रहोगे तो पढ़ाई कब करोगे और तुम सुबह कहाँ थे? तो मुन्ना ये सुनकर उसका जो फेस है वो पीला पड़ जाता है। आई वॉज प्लेइंग। भैया how can you sit with a book for hours together? तो वो भैया से पूछता है कि मैं तो खेल रहा था लेकिन आप किस तरह से घंटों इन किताबों के संग बैठ सकते हो? भैया कहते हैं that's because I want to my foundation in education to be very strong. तो भैया कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि जो मेरी शिक्षा की नींव है वो बहुत मजबूत हो। Sometimes it takes me two years to do one year's work. तो कभी कभी मुझे एक साल का काम करने में दो साल लग जाते हैं। मुन्ना भैया you are five years older than I am and three classes ahead of me. तो मुन्ना ने कहा भैया आप मुझसे पाँच साल बड़े हो लेकिन क्लासेस में जो डिफरेंस है वो तीन साल का ही है, आप मुझसे तीन साल आगे हो। I wonder why you keep writing the same word twenty times. और मुझे आश्चर्य होता है कि आप एक ही राइटिंग में एक शब्द बीस बीस बार क्यों लिखते हो, एक ही वाक्य को आप ट्वेंटी टाइम्स लिखते हो और पोएम्स को भी कई बार कॉपी करते हो अपने ब्यूटीफुल लेटर्स में। भैया कहते हैं you know studying English is no child's play. तो भैया कहते हैं कि तुमको पता है जो इंग्लिश पढ़ना है वो कोई बच्चों का खेल नहीं है। One has to work very hard in order to learn the subject. कोई भी हो इसको सीखने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। To speak और write English properly Tremendous effort is required और सही से अंग्रेजी बोलने के लिए, प्रॉपरली बोलने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। But the moment you get a chance you run to the field लेकिन जिस समय तुम्हें ये मौका मिलता है, तुम फील्ड में भाग जाते हो, कंचे खेलते हो, पतंग उड़ाते हो और बस दोस्तों के संग मटर गश्ती करते हो। Can't you sit down and study क्या तुम बैठ के पढ़ाई नहीं कर सकते? मुन्ना, ओ भैया there is a big mela in the village today should we go भैया, गाँव में बहुत बड़ा मेला लगा हुआ है आज, क्या हम चल सकते हैं? तो भैया कहते हैं have you ever seen me going to a fair or going to watch a cricket or hockey match क्या तुमने मुझे कभी मेले में जाते या फिर क्रिकेट या हॉकी मैच खेलते देखा है? मैं उनके पास भी नहीं जाता और मैं पढ़ाई करना पसंद करता हूँ। I don't mind repeating a class for more than two years और मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं एक से दो साल लगा दूँ एक क्लास को पास करने में but you might stay in the same class all your life मगर मुझे तो लगता है शायद तुम एक ही क्लास में पूरे जीवन रहोगे। तुमको लगता है कि तुम पास होगे, अगर इसी तरह से खेलने में समय बर्बाद करते रहोगे। You are simply wasting father's hard earned money और तुम बिल्कुल वेस्ट कर रहे हो पापा की जितने भी पैसे हैं, वो इतनी मुश्किल से पैसे कमाते हैं और तुम उसको वेस्ट कर रहे हो। ये सब सुनकर जो मुन्ना है वो रोने लगा क्योंकि भैया जो है उसे स्कोल्ड यानी डांट रहे थे। मुन्ना, भैया I feel like running away and going home back तो मुन्ना कहता है कि मुझे ऐसा महसूस होता है कि मैं भाग जाऊँ घर वापस। Now now stop crying put on a nice smile look I will make a time table for you to follow get up at dawn तो उसने कहा भैया ने कि चुप हो जाओ, अब प्यारी सी स्माइल दो, मैं तुम्हारे लिए एक टाइम टेबल दूँगा और बना के तुम उसको फॉलो करना कल सुबह से। तो उन्होंने एक टाइम टेबल बना दिया। Munna but when is the time to play लेकिन इसमें खेलने का तो समय है ही नहीं। भैया play what is the need Munna? खेलना, खेलने की क्या ज़रूरत है Munna? Oh I love the green fields gentle breeze I want to jump up like a football I like touch and go and hututu sound of the kabaddi and a hurry flurry of volleyball pulls me like a magnet. As, as soon as I am on the field, I forget everything. तो मुन्ना कहता है कि मुझे हरी हरी घास, हरी हरी फील्ड, वो जेंटल ब्रीज जो हल्की हल्की हवा चलती है और मुझे फुटबॉल की तरह उछलना और मतलब मुझे हुतुतु करके कबड्डी खेलना और वॉलीबॉल खेलना, ये सब मुझे बहुत पसंद है। मुझे फील्ड में जाना पसंद है और जब मैं फील्ड में जाता हूँ तो मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। Scene two, the final exams are over and the result are out. Final exams ख़त्म हो जाते हैं और रिज़ल्ट आता है। भैया, alas I have failed once again. तो भैया कहता है, अरे मैं इस बार भी फेल हो गया।
ओ बट भैया I have passed and topped my class लेकिन भैया मैं तो पास हो गया और मैंने क्लास में टॉप किया है। Now there is only two year difference between us और अब तो हमारे बीच में केवल दो साल का ही डिफरेंस है। भैया but my dear brother don't be so proud मेरे प्यारे भैया, इतना ज़्यादा गुमान करने की यानी घमंड करने की ज़रूरत नहीं है। You have passed only one class तुमने केवल एक ही क्लास पास किया है and you think I am stupid तुम्हें लगता है मैं बेवकूफ़ हूँ और तुम स्मार्ट हो। Once in a while in a gilli danda game you might get lucky and hit a goal but that was not mean you have mastered the game. तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम एक बार गिल्ली डंडा में जीत गए तो तुम उस गेम में मास्टर हो जाओगे। You have to work hard to be successful in life तुमको लाइफ में सक्सेसफुल बनने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। When you have studied a subject like algebra geometry in higher classes then you will understand the importance of hard work जब तुम बड़े क्लासेस में अलजेब्रा और ज्योमेट्री पढ़ोगे, तब तुमको इंपॉर्टेंस समझ में आएगी कि क्या होती है मेहनत, क्या होता है hard work. In geometry, if one writes ACB instead of ABC, the answer is marked wrong. The examiner will not spare you. They want you to learn word by word from your textbook. तो ज्योमेट्री में अगर ए सी बी की जगह ए बी सी लिख दो तो गलत हो जाता है, क्योंकि जो हमारे एग्जामिनर्स हैं वो चाहते हैं कि हम लोग word to word text book से याद करें और लिखें। तो मुन्ना कहता है, ओ भाई साहब, ये तो बहुत डरावना है, स्कैरी है, मैं तो नाइन्थ क्लास में जाऊँगा ही नहीं, मैं तो अब यहीं पे खुश हूँ। तो भैया कहते हैं, जस्ट टुडे, आज की बात ले लो, आज हम लोगों को पंचुअलिटी पे चार पन्ने का ऐसे लिखने को बोला गया था। कैन यू इमेजिन कि कितनी दिक्कत होती है इस तरह के काम करने में। मुन्ना कहता है, thank God कि ये जो डांटने का काम था वो बंद हुआ, मतलब स्कॉल्डिंग टाइम था वो बंद हुआ, क्योंकि स्कूल का समय हो रहा है जाने के लिए। अब scene three, the result were out once again, it so happened that Munna passed and Bhaiya failed again. अब रिजल्ट का दिन आता है और फिर से क्या होता है, मुन्ना जो है पास हो जाता है और भैया फिर फेल हो जाते हैं। अब भैया जो है वास्तव में बहुत अपसेट हो जाते हैं और वो मुन्ना को ज़्यादा बहुत डांटते भी नहीं हैं, देखते भी नहीं हैं। Bhaiya now becomes gentler with Munna. Munna became naughtier because of this and studied even less than before. अब वो ध्यान नहीं देते हैं ज़्यादा तो वो और नॉटी हो जाता है और पहले से भी कम पढ़ाई करने लगता है। मुन्ना टॉकिंग अलाउड, बहुत तेज़ी से बोलता है, I am lucky, मैं कितना लकी हूँ, बहुत जल्दी आसानी से पास हो सकता हूँ। I need not to be study so hard, मुझे ज़्यादा पढ़ना भी नहीं पड़ता, मैं गेम भी खेल सकता हूँ दोस्तों के साथ और पतंग भी उड़ा सकता हूँ। But I should still be careful that भैया does not see me flying kite. लेकिन मुझे केयरफुल रहना पड़ेगा कहीं मुझे भैया पतंग उड़ाते ना देख लें। One day a kite is flying slowly downwards. Munna starts running to in order to grab it. Suddenly he comes face to face with Bhaiya. एक दिन वो पतंग को उड़ते हुए देख रहा था और वो जो पतंग है कट के नीचे आ रही थी। मुन्ना ने दौड़ना शुरू किया उसे पकड़ने के लिए। अचानक उसका सामना भैया से हो गया। भैया catching hold of Munna's hand, Munna का हाथ पकड़ के भैया ने डांटना शुरू किया। Are you not ashamed to be playing kites all day long? तुम्हें शर्म नहीं आती पूरे दिन पतंग उड़ाते रहते हो? Don't you realize that now you are in eighth class and are not studying in a lower class? तुम्हें बिल्कुल भी रियलाइज़ नहीं होता है कि तुम अब एट्थ क्लास में पढ़ते हो, ना कि किसी छोटे क्लास में। If you think that I am just one class ahead of you and I can't say anything, you are wrong. अगर तुम्हें लगता है मैं तुमसे एक क्लास आगे हूँ और कुछ नहीं कहूँगा, अगर तुम गलत करोगे तो तुम गलत हो। I am five years older than you are and will always be. मैं तुमसे पाँच साल बड़ा हूँ और हमेशा रहूँगा। Understanding doesn't come only for reading of books. Look at Ma and Baba. Ma has never gone to school and Baba has only passed fifth class. तुमने माँ और बाबा की तरफ नहीं देखा कभी? माँ जो है कभी स्कूल नहीं गई और बाबा केवल फिफ्थ क्लास को पास किया है उन्होंने। मुन्ना, रियली भैया, it is that true? सच में भैया ये सच है? Yes, there are a thousand things that they know more than you or me. And even if we have studied the wisdom of the whole world, Ma and Baba will always have the right to explain to us and correct us. तो हाँ, वो हमसे हज़ारों चीज़ें ज़्यादा जानते हैं। अगर मैं और तुम जो हैं दुनिया की सारी चीज़ें भी जान जाएं, पढ़ लें, तो भी माँ बाबा जो हैं हमेशा हमें सही बताएंगे कि हमें क्या सही करना है। Now what would do you if I were to fall sick today? अच्छा तुम क्या करोगे अगर मैं आज बीमार पड़ जाऊँ? मुन्ना, I don't know भैया, I would tell Baba and he would rush to the hostel. तो मुझे क्या पता, मैं तो सीधे बाबा को बोलूँगा और बाबा जो हैं वो हॉस्टल आ जाएंगे। भैया, हाँ, I had expected this answer. हाँ, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। Now Baba would not get upset. He would first try to find out what was the wrong and when he would call a doctor. Baba would know exactly what to do. तो उन्होंने कहा कि वो पहले कोशिश करेंगे कि ये जानें कि प्रॉब्लम क्या हुई है, मुझे तबीयत क्यों बिगड़ी है, उसके बाद वो डॉक्टर को बुलाएंगे, क्योंकि बाबा को पता है कि क्या करना है। They have more experience than us, क्योंकि उन्हें हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है। Munna with tears in his eyes, भैया I am sorry, what you say is true. भैया हग्स मुन्ना लविंगली। तो ये कहकर भैया उसके मुन्ना की आंखों में आंसू आ गए और उसने भैया से सॉरी बोला और उसने ये भी कहा कि जो आप कह रहे हो वही सच है। ऐसा सुन के भैया ने मुन्ना को प्यार से गले लगा लिया। भैया, I also like to play and fly kites, but if I also play then how can I watch out for you? You are my responsibilities. भैया ने कहा कि देखो मुझे भी खेलना और पतंग उड़ाना बहुत पसंद है, लेकिन अगर मैं खेलने लगूंगा तो तुम पे नज़र कैसे रखूंगा, तुम्हारा ध्यान कैसे रखूंगा, क्योंकि तुम तो मेरी जिम्मेदारी हो। मुन्ना, I love you भैया। मुन्ना ने भैया को हग करके कहा कि मैं भी आपसे बहुत प्यार करता हूँ।
तो ये चैप्टर का एक्सप्लेनेशन फिनिश हो गया। चलिए न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। New words, foundation means solid base यानी नींव, शेड्यूल यानी टाइम टेबल। यहाँ पे शेड्यूल का मतलब टाइम टेबल से है। ऐसे कंपोजिशन ऑफ एनी सब्जेक्ट, किसी भी सब्जेक्ट, किसी भी विषय की जो कंपोजिशन बनाई जाती है, रूपरेखा बनाई जाती है, उसे हम ऐसे कहते हैं, निबंध। आइडलिंग विदाउट एनी पर्पस और लेजी यानी आलस्य। मास्टर, गेन एक्सपर्टाइज और स्किल, किसी भी चीज़ में आपको एक्सपीरियंस होता है तो हम उसको कहते हैं कि आप उसमें मास्टर हो। चलिए क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। Reading is fun. What are the things that Munna like to do? Munna like to play games and fly kites. He also like to draw pictures of birds and animal. तो मुन्ना को क्या पसंद था? मुन्ना को खेलना पसंद था, पतंग उड़ाना पसंद था और वो ड्राइंग करना पसंद करता था बर्ड्स और एनिमल की। What did भैया do all day? भैया दिन भर क्या करते थे? भैया studied all day. Sometimes he read books and sometimes wrote the same words and sentences several times in order to learn them. तो भैया तो दिन भर पढ़ते रहते थे, किताबें पढ़ते थे और सेम वर्ड्स को बार बार लिखा करते थे। Why was Munna not happy with the time table that भैया मेड फॉर हिम? तो जो टाइम टेबल भैया ने बनाया था मुन्ना उससे खुश क्यों नहीं था? It was because Munna love to play but there was no scope for it in the time table. क्योंकि मुन्ना जो था वो खेलना पसंद करता था और टाइम टेबल में तो कहीं खेलने के लिए टाइम ही नहीं दिया गया था। Fourth question, how do you think Munna felt when his brother was so strict with him? Why was भैया सो स्ट्रिक्ट विद हिम? तो जो मुन्ना है उसके संग उनके भैया स्ट्रिक्ट क्यों हुए? Munna felt disappointed. भैया was so strict with him because he was too playful by nature and always wanted to play games like kabaddi, volleyball etcetera. तो मुन्ना जो था वो भैया से इसलिए निराश हुआ क्योंकि भैया बहुत स्ट्रिक्ट थे, क्योंकि मुन्ना को तो खेलना पसंद था और उसका नेचर था ऐसा कि गेम्स खेले जैसे कि कबड्डी, वॉलीबॉल, इसलिए वो उसके संग स्ट्रिक्ट हुए। Whose character do you like more, Munna's और भैयाज? तो आपको कौन सा कैरेक्टर ज़्यादा पसंद आया, मुन्ना का या भैया का? I like Bhaiya's character more than Munna's because he was a dutiful boy and knew his responsibility towards his younger brother. He also gave much importance to his father's hard earned money. मतलब मुझे भैया कैरेक्टर इसलिए ज़्यादा पसंद आया क्योंकि वो एक तो ज़िम्मेदार हैं अपने छोटे भाई के प्रति और उनको इस बात की इम्पोर्टेंस भी पता है कि उनके जो पिता जी हैं वो जो मेहनत करके पैसे कमाते हैं उसकी क्या वैल्यू होती है। तो ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया, एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए और पसंद आया तो लाइक का बटन दबाइए। थैंक पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।